Hello, great morning to all my dear students. I am Deepanshu Verma. I welcome to all in this English speaking journey. अंग्रेजी बोलने की इस यात्रा में आप सभी का स्वागत करता हूं। और जैसा कि आप जानते हो, Ejoty Education की होने वाली सभी क्लासेस अब यूट्यूब पर होंगी और ये सभी के लिए फ्री हैं। इसके लिए आपको कोई भी पे नहीं करना है। तो आइए पढ़ते हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं बच्चों Foundation batch, आधार बैच की क्लास 19। इसमें हम पढ़ेंगे Active passive के बारे में। Active passive क्या होता है, Passive voice क्या होती है, एक्टिव से पैसिव क्यों बनाते हैं और अखबार हमें पढ़ने में दिक्कत क्यों आती है और अखबार में सबसे ज़्यादा पैसिव का इस्तेमाल क्यों होता है। ये सब बातें जानने के लिए इस क्लास को अंत तक देखिए और ये क्लास आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। और क्लास शुरू करने से पहले एक छोटा सा इंट्रो मेरे बारे में। My name is Deepanshu Verma, locality Meerut, subject competitive math and English. और टीचिंग में जो मेरा अनुभव है वो 7 साल का रहा है और भारत के 3 राज्यों में पढ़ा चुका हूँ, उत्तर प्रदेश, राजस्थान और गुजरात। तो आइए शुरू करते हैं। लेकिन बच्चों शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, जैसे कि मैंने आपसे वादा किया था कि हम जो है अपना Foundation batch का सिलेबस 4 सप्ताह में डिवाइड करेंगे और 3 सप्ताह हम कंप्लीट कर चुके हैं और आज हम पढ़ने वाले हैं Active passive. इसके बाद बच्चों मैं आपसे एक चीज़ और बताना चाहता हूँ, आप रेगुलर बेसिस पे क्लासेस देखते हैं। वीक 4 जो है आपके लिए एक बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट इसलिए भी होने वाला है, हम एडवांस बैच की ओर अग्रसर कर रहे हैं और अब जो है इसमें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें हम पढ़ेंगे। आप ये मान लीजिए पूरे Foundation batch, बैच की जान है ये, पूरे Foundation batch की आत्मा आप इसे बोल सकते हो वीक 4 को, क्योंकि इसका प्रत्येक टॉपिक इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और मैं बिल्कुल दावे के साथ कह सकता हूँ हर टॉपिक के पढ़ने के बाद आपको एक अलग तरह की फीलिंग आएगी और आप अपनी समझ को अंग्रेजी में बहुत ज़्यादा गहरा और अपने आप को अनुभवी महसूस करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं बच्चों। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कुछ बेसिक चीज़ें। Active passive, इसे Passive voice भी बोलते हैं। आपके सामने Passive voice के हिसाब से भी आ सकता है, आप इसे Active passive भी बोल सकते हैं, आप इसे पैसिव भी बोल सकते हैं। ये क्या होता है, सबसे पहले मैं डिस्कस करना चाहूँगा Active passive क्या होता है बच्चों। बच्चों Active passive, एक्टिव देखिए, एक्टिव होता है मैं एक पत्र लिखता हूँ, ये एक बिल्कुल साधारण वाक्य है। एक होता है पत्र मेरे द्वारा लिखा जाता है, ये दो चीज़ आपने सुनी भी होंगी। अब हम बात करते हैं तीसरी चीज़ की। आप हमेशा एक चीज़ का ध्यान रखिए, पैसिव का मतलब होता है जब कार्य किसी और के द्वारा किया जा रहा हो। पैसिव मतलब एक्शन डन बाय समवन, जब कार्य किसी और के द्वारा किया जा रहा हो। पैसिव का मतलब क्या है, action done by someone. Passive का मतलब क्या है, एक्शन डन बाय समवन, जब कार्य किसी और के द्वारा करा जा रहा हो। जैसे कि मैं आपसे कहूं कि तुम्हें पीटा जाएगा। देखो ये क्या है, किसी और के द्वारा, मेरे द्वारा नहीं। तुम्हें सम्मानित किया जाएगा, तुम्हें पुरस्कृत किया जाएगा, तुम्हें सम्मान दिया जाएगा, तुम्हें वहां ले जाया जाएगा, तुम्हें पकड़ा जाएगा, तुम्हें मारा जाएगा, तुम्हें अंग्रेजी सिखाई जाएगी, तुम्हें सब कुछ सिखाया जा रहा है। कि जितने भी मैं वाक्य बोलता हूँ इसमें हमें एक चीज़ तो बिल्कुल साफ तौर पे दिख रही है, जब भी कार्य किसी और के द्वारा किया जाता है वो पैसिव होता है। अब देखिए बहुत ही ध्यान से एक एक चीज़ को समझते चलिएगा। Active passive एक ऐसा टॉपिक है, इसके बिना English अधूरी है और हमारे जो बच्चे हैं वो पैसिव में काफ़ी दिक्कत मानते हैं। पैसिव बहुत आसान है, ये इतना आसान है कि आप इस क्लास को करने के बाद अगर आप इसे पूरा ध्यान से सुनते हो आपको इसमें ज़रा भी संदेह नहीं बचेगा। आप इसे बिल्कुल ध्यान के साथ सुनते रहिए और जो मैं समझा रहा हूँ उसे समझने का प्रयास कीजिए। इसमें सेंस का बहुत ज़्यादा डिपेंड है, जैसा कि मैं आपसे बताता ही हूँ, पूरी English सेंस पे डिपेंड करती है और Passive voice में तो स्पेशल सेंस का बहुत ज़्यादा ध्यान हमें रखना पड़ता है। अब देखिए, अभी मैंने आपको दो चीज़ बताई। पैसिव का मतलब है action done by someone. Passive बोले तो action done by someone, passive मतलब एक्शन डन बाय समवन। अगर कभी आप रात में भी सुनो पैसिव तो आपके मुंह से निकलना चाहिए एक्शन डन बाय समवन। कहने का मतलब है जब कार्य किसी और के द्वारा होगा तो वो पैसिव में बनेगा। इसका एक सीधा सा उदाहरण मैं आपसे एक चीज़ बताना चाहता हूँ। अ, सबसे ज़्यादा बच्चों को अंग्रेजी पढ़े होने के बाद भी बच्चों से न्यूज़पेपर नहीं पढ़े जाते, अंग्रेजी के अखबार नहीं पढ़े जाते। एक बहुत अच्छा अंग्रेजी को जानने वाला ही अखबार पढ़ सकता है अंग्रेजी का। अंग्रेजी का अखबार हमसे क्यों नहीं पढ़ा जाता? देखो बच्चों, अंग्रेजी के अखबार सबसे ज़्यादा उसमें जो वाक्य यूज़ होते हैं वो पैसिव के होते हैं। वो उसमें क्यों पैसिव के यूज़ होते हैं मैं आपको बताना चाहूँगा। देखो बहुत ही ध्यान सुनना, अखबार में ज़्यादातर क्या होती हैं घटनाएं जो घट चुकी होती हैं। अब देखिए, क्योंकि लिखने वाला क्या होता है, कोई और होता है, घटना किसी और के साथ होती है, घटना की हुई किसी और ने होती है, सजा कोई और देता है, सुनवाई कोई और करता है, इसमें सारा काम किसी और के द्वारा होता है। तो इस वजह से अखबार जो है, अब देखिए अखबार पैसिव में होता है ज़्यादा से ज़्यादा। अब आप बहुत ही ध्यान से मुझे सुनिएगा। एक खबर है कि तीन व्यक्ति सड़क पर जा रहे थे, उनका एक ट्रक के द्वारा एक्सीडेंट हो गया। माफ़ी चाहूँगा कि मुझे इस तरह के वाक्य बोलने पड़ रहे हैं, लेकिन आपको समझाने के लिए मैं देखिए जैसी खबर आती है मैं उसी तरह की आपको बता रहा हूँ। हाँ, पॉजिटिव खबर भी आती है, अभी उसकी अभी आप सिर्फ समझने पर ध्यान दीजिए। तीन व्यक्ति गाड़ी से जा रहे थे, उन्हें ट्रक के द्वारा, उनका ट्रक के द्वारा एक्सीडेंट हो गया।
पुलिस ने उन्हें अस्पताल पहुंचाया, इसके बाद उन्हें उनके घर वालों के साथ भेज दिया गया, है ना। तो ये क्या है? उसे चाकू से मारा गया, उसे अस्पताल ले जाया गया, उसे दंडित किया जाएगा, उसे सजा दी जा रही है, उसे सजा दी जा सकती थी। ये सारे ही वाक्य क्या हैं? ये सब पैसिव हैं। अब आप एक चीज़ और ध्यान रख लीजिएगा, इस फॉर्मूले को भी आपको ध्यान रखना है, work plus be plus verb third. एक चीज़ का मैं आपको बहुत ही विशेष आपको ध्यान रखना है, बिना वर्ब की थर्ड फॉर्म के पैसिव कभी नहीं बन सकता, बिना वर्ब की थर्ड फॉर्म के पैसिव कभी नहीं बन सकता। बी प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, इन दो चीज़ के बिना पैसिव जो है इनकम्प्लीट है। अगर कोई बी प्लस बिना वर्ब की थर्ड के पैसिव बनाने का प्रयास कर रहा है तो बिल्कुल गलत प्रयास कर रहा है, वो नहीं बनेगा। अब देखिए यहाँ ध्यान से पढ़िए, विदाउट बी वर्ब थर्ड, बिना बी, बिना बी और वर्ब थर्ड के passive is not possible. Be plus verb third, passive बोले तो एक्शन डन बाय समवन, और be plus verb third, be plus verb third तो आनी ही है, अगर आपको पैसिव बनाना है तो बी प्लस वर्ब की थर्ड आनी ही है form. Be, be is are am was were, is को भी बी बोलते हैं, आर को भी बी बोलते हैं, एम को भी बी बोलते हैं, वाज को भी बी बोलते हैं, वर को भी बी बोलते हैं। ये सब बी के ही रूप हैं। Is are am was were be के ही रूप हैं। कभी बी खुद आ जाएगा, कभी इनमें से किसी को भेज देगा, और कभी ये और बी दोनों आ जाएंगे, ठीक है ना। ये अपनी अपनी सेंस के हिसाब से मैं बता दूंगा ऐसा क्यों होता है। एक आपको ध्यान रखना है, जो हमारा एक यूनिवर्सल सेंटेंस का फॉर्मेट है वो है subject plus verb plus object. सबसे पहले अगर सब्जेक्ट है तो सब्जेक्ट आएगा, उसके बाद वर्ब आएगी, उसके बाद ऑब्जेक्ट आएगा। पैसिव में क्या होता है भैया, ऑब्जेक्ट का सब्जेक्ट, ये पैसिव में जो होता है ये वाला ऑब्जेक्ट तो यहाँ पे आ जाता है और ये वाला सब्जेक्ट यहाँ पे आ जाता है, इंटरचेंज हो जाते हैं। ऑब्जेक्ट का सब्जेक्ट बना देते हैं हम, इसके बाद बी आता है, इसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है जो बिल्कुल मैंडेटरी है, आनी ही आनी है पैसिव में, और इसके बाद ऑब्जेक्ट का सब्जेक्ट नहीं, सब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट, फिर ये वाला इधर आ जाता है, है ना। I hope ये आपको स्लाइड अच्छे से समझ आई होगी। अभी आगे चलिए, आपको बिल्कुल क्लैरिटी के साथ मैंने बिल्कुल इस तरह से डिजाइन की है क्लास कि कोई डाउट आपको नहीं रहेगा। अब आप यहाँ पे देखिए, पैसिव के कुछ रूल हैं। सबसे पहली बात, फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस और तीनों present past future perfect continuous, कहने का मतलब है चार वाक्य, चार काल के भेदों का पैसिव नहीं बनता। कौन कौन से हैं? Future continuous, present perfect continuous, past perfect continuous और फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस का पैसिव नहीं बनता। आप हमेशा याद रखिए, फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस और present perfect continuous, past perfect continuous और फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस, इनका पैसिव नहीं बनता। मुख्य पहचान, आप पहचानोगे कैसे कि ये पैसिव का वाक्य है?
देखिए, सबसे ज़्यादा तो मैं एक चीज़ बता दूं, आपकी सेंस से ज़्यादा इस दुनिया में आपको कोई साथ नहीं देने वाला है। मैं आपको कुछ फॉर्मेट, कुछ क्लास में आपको समझा सकता हूँ, और अगर आप मेरी बातों पर बिल्कुल ध्यान से चलोगे, मैं आपको कहता हूँ सेंस जो है ना इस दुनिया की और आपकी खुद की सबसे ज़्यादा एक सम्मानित चीज़ है। आपका सारा सम्मान आपकी सेंस की वजह से है, क्योंकि देखिए आपकी सेंस के अकॉर्डिंग ही आपको जो भी आज आपकी पहचान है वो आपकी सेंस के अकॉर्डिंग है, क्योंकि आपने जैसे जैसे कार्य किए होंगे वो आपकी सेंस के हिसाब से किए होंगे। अब देखिए बहुत ही ध्यान से, हाउ टू रिकॉग्नाइज, किस तरह से पहचानेंगे हम। सबसे ये दो पहचान है, हालांकि ये दो पहचान एक ही पहचान है, लेकिन इन्हें मैंने दो वाक्यों में बांट दिया गया है। कार्य किसी और के द्वारा किया जा रहा हो, सबसे पहली पहचान है और मुख्य पहचान है कार्य जब किसी और के द्वारा किया जा रहा हो। और दूसरा, जहां काम की मह जहां काम ज़्यादा महत्वपूर्ण हो और काम करने वाला नहीं, जहां काम की महत्वता करने वाले से भी ज़्यादा हो जाती है, वहां क्या है, हम पैसिव का यूज़ करते हैं। देखिए ध्यान से मेरे साथ सुनिएगा आप। Example, let's learn with example. आइए उदाहरणों से सीखते हैं। He is being beaten by public, उसे पब्लिक के द्वारा पीटा जा रहा है। ये क्या है, ये है हमारा ये वाला कार्य किसी और के द्वारा हो रहा है। ही इज बीइंग बीटन, उसे पब्लिक के द्वारा पीटा जा रहा है। जहां काम ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो और काम को करने वाला नहीं। रोड वाज बीइंग मेड, सड़क बनाई जा रही थी। अब देखिए आप एक चीज़ मुझे बताइएगा, सपोज कीजिए आप जहां भी रहते हो उसके बाहर एक सड़क है जो बहुत ज़्यादा टूट फूट रही थी और अब वो सड़क बनाई जा रही है। आप एक चीज़ बताइएगा मुझे, आपके पापा जी अगर शाम के समय आते हैं घर पे और आपसे पूछते हैं कि सड़क बन गई क्या, सड़क बनाई जा रही है। अब आपके लिए सड़क ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सड़क को जो बना रहे हैं वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपके लिए हंड्रेड परसेंट आपके लिए सड़क इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो सड़क बना रहे हैं उन्हें आप जानते नहीं, उनका जानने का प्रयास भी आप नहीं करते, क्योंकि आपको मतलब है सड़क से। तो जहां काम की महत्वता करने वाले से ज़्यादा हो जाए वहां भी हम पैसिव का इस्तेमाल करते हैं, वहां भी हम पैसिव का इस्तेमाल करते हैं। एक बार फिर मैं रिवीजन करा देता हूँ। फ्यूचर कॉन्टिन्यूस और present perfect continuous, past perfect continuous और फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूस का पैसिव नहीं बनता। इसकी मुख्य पहचान है जब कार्य किसी और के द्वारा हो रहा हो और जहां काम ज़्यादा महत्वपूर्ण हो, काम को करने वाला नहीं, वहां हम पैसिव का इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि he is being beaten by public, उसे पब्लिक के द्वारा पीटा जा रहा है। रोड वाज बीइंग मेड, सड़क बनाई जा रही है। अब यहाँ क्या हुआ, सड़क जो है वो हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ना कि उसको बनाने वाले। आइए अब नेक्स्ट स्लाइड पे देखते हैं। अब देखिए यहाँ पे बड़ी ही ध्यान से आप देखिएगा, मैं आपको ये एग्जाम्पल बताने से पहले, ये समझाने से पहले मैं आपको एक छोटी सी कहानी समझाना चाहता हूँ, जिसके बाद आपको पैसिव के समझने में काफ़ी आसानी होगी। आप एक चीज़ का ध्यान रखिए, इस कहानी को सुनाने के लिए एक ब्लैंक पेज ले लेते हैं। ब्लैंक पेज तो वैसे है नहीं, लेकिन इसे हम ब्लैंक पेज मान लेते हैं। अब देखिए, आप एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा, किस तरह से Active passive, ये है एक्टिव है ना, और ये है पैसिव। पैसिव जब बना, पैसिव का जब जन्म हुआ, पैसिव जब बनने लगे, तो एक्टिव से पैसिव ने कहा कि मेरे सारे वाक्य वर्ब की थर्ड फॉर्म से बनेंगे, वर्ब की थर्ड फॉर्म से बनेंगे मेरे सारे वाक्य। ये है एक्टिव, ये है पैसिव, ठीक है। पैसिव ने, ये है एक्टिव, ये है पैसिव। देखिए बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा। पैसिव ने कहा एक्टिव से कि मेरे सारे वाक्य वर्ब की थर्ड फॉर्म से बनेंगे। किससे बनेंगे? वर्ब की थर्ड फॉर्म से। एक्टिव ने कहा कि ऐसे कैसे हो सकता है, हमारे बहुत से वाक्य वर्ब की थर्ड फॉर्म से बनता है, हमारा पूरा परफेक्ट जो होता है, प्रेजेंट परफेक्ट, पास्ट परफेक्ट और फ्यूचर परफेक्ट, उसमें हम वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं, इस तरह से तो कंफ्यूजन हो जाएगा। लेकिन पैसिव माना नहीं, पैसिव ने कहा कि मैं तो वर्ब की थर्ड फॉर्म ही लगेगी मेरे सारे वाक्यों में, मेरी पहचान वर्ब की थर्ड फॉर्म है। फिर एक्टिव ने कहा कि ऐसे तो बहुत दिक्कत हो जाएगी, लोग कंफ्यूज हो जाएंगे कि एक्टिव कौन सा है, पैसिव कौन सा है, क्योंकि हम भी वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं। तो एक्टिव और पैसिव अदालत में गए और अदालत ने एक निर्णय दिया कि पैसिव आप एक काम कीजिएगा, आप बी ले लो, बी क्या ले लो आप, आप ले लो B, B E B, B के जरिए आप, बी के जरिए आप अपनी पहचान निश्चित कीजिएगा। अब देखिए वर्ब की थर्ड फॉर्म रहेगी, ठीक है, लेकिन बी में बार बार बदलाव होगा अकॉर्डिंग टू टेंस, बी में बार बार बदलाव होगा अकॉर्डिंग टू टेंस। तो अब जो है इनकी मैटर इनका सोल्व हो गया, क्योंकि पैसिव की पहचान क्या है, बी प्लस वर्ब की third, third form. Verb third तो आनी ही आनी है, क्योंकि पैसिव बहुत अड़ियल आदमी था और पैसिव ने वर्ब की थर्ड फॉर्म तो ले ही ली, लेकिन साथ ही साथ इसे बी दे दिया तो अब पहचान करना आसान हो गया कि ये पैसिव है और कौन से वाला है, क्योंकि बी जो है पैसिव में आता है। अब देखिए, अब मैं आपको एग्जाम्पल के जरिए बताऊंगा तो आपको बिल्कुल ध्यान एकदम समझ में आएगा, आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। अब आप बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। देखिए match is played, match is played, देखिए ये रही वर्ब की थर्ड फॉर्म, ये रहा कार्य, मैच इज प्लेड, मैच खेला जाता है। अब देखिए मैच इज प्लेड, मैच खेला जाता है, देखिए मैच खेला जाता है, सेंस क्या है इसमें कि मैच खेला जाता है, इसमें जाहिर सी बात है कि किसी और के द्वारा खेला जाता है या फिर जो बोल रहा है उसके द्वारा खेला जाता है, तो उसमें और भी तो हैं, यानी कि एक्शन डन बाय समवन।
अभी मैंने आपको एक ये दिखाया था सबसे शुरुआत में ही, ये पूरी की पूरी स्लाइड इसी पे ही आधारित है। देखिए बहुत ध्यान से इसे देख लीजिएगा। Work plus be plus verb third, third, work plus be plus verb third, work plus be plus verb third. अब देखिए इसे बिल्कुल ध्यान से मैं क्या बताने का प्रयास कर रहा हूँ। देखिए ये रहा वर्क, ये रही वर्ब, वो सॉरी बी, और ये रहा वर्ब थर्ड। मैच क्या है, इसमें है वर्क काम, ये क्या है वर्ब, और ये क्या है इसमें वर्ब थर्ड। मैच क्या है वर्क, इज क्या है बी, और आपका प्लेड क्या है वर्ब थर्ड। देखिए मैच इज प्लेड, मैच खेला जाता है। अब देखिए जब भी कोई काम होगा और किसी और के द्वारा होगा वो पैसिव में बनेगा। Is are am was were के साथ कभी जीवन में वर्ब की थर्ड फॉर्म आ ही नहीं सकती। अगर आ रही है तो वो सिर्फ पैसिव है, पैसिव के सिवाय कुछ नहीं हो सकता वो। अगर is are am was were के साथ कभी भी वर्ब की थर्ड फॉर्म देखने के लिए मिल रही है तो आप समझ जाना कि वो पैसिव है, वो पैसिव के सिवाय और कुछ नहीं हो सकता। मैच इज प्लेड, अब देखिए मैच खेला जाता है, यहाँ क्या है मैच की भूमिका बहुत ज़्यादा है, खेलने वालों से भी ज़्यादा, इसलिए इसे बनाया मैच इज प्लेड, मैच खेला जाता है। ठीक है, अब देखिए ये रही वर्ब थर्ड फॉर्म, इससे पता चला कि ये प्रेजेंट का पैसिव है, इससे पता चला कि ये प्रेजेंट का पैसिव है। मैच वाज प्लेड, मैच खेला गया, मैच खेला गया। बच्चों इसे बहुत ध्यान से देख लीजिएगा, आप बार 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 बारंबार इसी में ही गलती करोगे। मैच वाज प्लेड, मैच खेला गया, आप इसे खेला जाता था मत बना देना, ये बनेगा मैच वाज प्लेड। जब भी देखिए वाज की सेंस जो है थोड़ी अलग आती है, ये कि इसका अपवाद आप मान लीजिए। मैच वाज प्लेड, मैच खेला गया, आप इसे समझ लीजिए ऐसा ही बोला जाएगा, मैच खेला गया। देखिए ही वाज किल्ड, उसे मारा गया। He was taken to hospital, उसे हॉस्पिटल ले जाया गया। He was, he was beaten, उसे पीटा गया। ही वाज पनिश्ड, उसे सजा दी गई। तो इस तरह से ही ये बोलेगा, वाज वाली सेंस आप ध्यान से देख लीजिएगा। मैच विल बी प्लेड, देखिए अब एक चीज बहुत ध्यान से, वर्ब थर्ड ये आ गई, बी ये आ गया, और विल, विल से पता चला फ्यूचर का है, बी आता ही है, फ्यूचर के साथ विल तो आता ही है, विल बी, और प्लेड, प्लेड से पता चला कि थर्ड फॉर्म है। कार्य verb, sorry be plus verb third, ये क्या है, मैच खेला जाएगा, मैच खेला जाएगा, ये क्या है passive. Match is being played, match खेला जा रहा है, मैच इज बीइंग प्लेड, मैच खेला जा रहा है। Match was being played, match खेला जा रहा था। देखिए अब बहुत ध्यान से, देखिए इज, अब उसने कहा कि इज तो हमने ऊपर भी लगाया यहाँ भी लगाया, तो पहचान कैसे होगी। देखिए ये खाली इज आएगा तो आप समझ जाना प्रेजेंट इंडेफिनिट का पैसिव है, और इसके साथ अगर बीइंग आ गया, बीइंग इज के साथ अगर बीइंग आ गया तो आप समझ जाना कि प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस का पैसिव है। वाज के साथ बीइंग आ गया तो आप समझ जाना पास्ट का कॉन्टिन्यूस है, ये पास्ट कॉन्टिन्यूस का पैसिव है। तो इज से पता चला प्रेजेंट है, बीइंग से पता चला कॉन्टिन्यूस है, और प्लेड से पता चला पैसिव है। तो match is being played, match खेला जा रहा है। ये सेंस आप बहुत ध्यान से सुन लीजिएगा, ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली है। मैच हैज, देखिए match was being played, match खेला जा रहा था। Match has been played, match खेला जा चुका है। Match has been played, match खेला जा चुका है। Match had been played, match खेला जा चुका था। Match will have been played, match खेला जा चुका होगा। अब आप बहुत ध्यान से देखिएगा, देखिए खाली होता है मैच हैज प्लेड तो ये हो जाता हमारा प्रेजेंट परफेक्ट, लेकिन हैज के साथ बीन, अब देखिए हैज के साथ बी, बीन क्या है, वर्ब थर्ड इसमें तो लगती ही थी, लेकिन बी का बीन वर्ब थर्ड हो गया तो ये किसका बन गया, प्रेजेंट परफेक्ट का पैसिव। ये हो गया पास्ट परफेक्ट का पैसिव और ये हो गया फ्यूचर परफेक्ट का पैसिव। अब आप कहोगे कि आपने मना किया था कि परफेक्ट का नहीं बनता, हाँ मैंने मना किया था, लेकिन वो present perfect continuous, past perfect continuous और फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूस का पैसिव नहीं बनता। तो आई होप आपको ये समझ आया होगा। नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। अब देखिए आई राइट ए लेटर, मैं एक पत्र लिखता हूँ। ए लेटर सब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट बन गया, इज रिटन बाय मी, एक पत्र मेरे द्वारा लिखा जाता है। आई रोट ए लेटर, मैंने एक पत्र लिखा। A letter was written by me, इसकी होगी एक पत्र मेरे द्वारा लिखा गया। I will write a letter, मैं एक पत्र लिखूंगा। A a book will be written by me, sorry ये इधर लेटर आ गया, ये बुक आ गया, इसे भी आप लेटर मान लेना या इसे बुक मान लेना। एक किताब मेरे द्वारा लिखी जाएगी, एक किताब मेरे द्वारा लिखी जाएगी। और मैं बिल्कुल दावे के साथ कह सकता हूँ, जो जो बच्चे भी मुझे सुन रहे हैं या फिर जो भी स्टूडेंट हैं, भारत के बहुत सारे युवा आने वाले समय में अपने अपनी एक किताब लिखेंगे और अपने अपने विचारों से देश को लाभान्वित करेंगे। मुझे आप पे पूरा भरोसा है कि आप भी जीवन में एक ना एक किताब जरूर लिखोगे और देश को अपने विचारों से, अपने संस्कारों से लाभान्वित करोगे। I am playing match, मैं मैच खेल रहा हूँ। Match is being played by me, match मेरे द्वारा खेला जा रहा है। आई वाज प्लेइंग मार्बल्स, मैं कंचे खेल रहा था। Marbles were being played by me, marbles मेरे द्वारा खेले जा रहे थे। I have done work, I have done work, work has been done.
I have done work, मैंने काम कर लिया। वर्क हैज़ बीन डन, काम हो चुका है। आई हैड डन वर्क, मैंने, मैं काम कर चुका था। वर्क हैड बीन डन, कार्य हो चुका था, ठीक है ना। अब देखिए आप नेक्स्ट स्लाइड देखिए, मॉडल्स और टेंस पे आधारित है ये। रोड इज मेड, सड़क बनाई जाती है या सड़क बनती है। रोड वाज मेड, सड़क बनाई गई, मैं पहले ही बताया था was. Road will be made, सड़क बनाई जाएगी। रोड इज बीइंग मेड, सड़क बनाई जा रही है। रोड वाज बीइंग मेड, सड़क बनाई जा रही थी। रोड हैज़ बीन मेड, सड़क बना दी गई थी या फिर बन चुकी थी। रोड हैड बीन मेड, सड़क बन चुकी थी। ओ sorry, road has been made का सड़क बन चुकी है। Road will have been made, सड़क बन चुकी होगी। Road will have been made, सड़क बन चुकी होगी। बहुत ही ध्यान से देखना, मॉडल्स में जो है, मॉडल्स में हम पैसिव किस तरह से बनाते हैं। रोड मे बी मेड, सड़क शायद बन सकती है। मैंने आपसे पहले ही बताया था, I will come, I shall come मैं आऊँगा, I will come मैं जरूर आऊँगा, आई मे कम मैं आ सकता हूँ शायद, आई माइट कम मैं शायद ही आऊँगा, आई कैन कम मैं पक्का आऊँगा। तो इसी तरह से रोड मे बी मेड, सड़क बन, सड़क शायद बन सकती है, पक्का नहीं है शायद, लेकिन पॉसिबिलिटी ज़्यादा है, सत्तर परसेंट पॉसिबिलिटी है कि सड़क शायद बन सकती है। लेकिन रोड माइट बी मेड, सड़क शायद ही बन सकती है, पॉसिबिलिटी बिल्कुल तीस परसेंट है। कोई आपकी गली मोहल्ले सोसाइटी कॉलोनी में कोई ऐसा नेता आ गया है, आप बोल रहे हो कि रोड माइट बी मेड, सड़क शायद ही बन सकती है अब, क्योंकि कोई गलत आदमी आ गया। रोड कैन बी मेड, सड़क बनाई जा सकती है। जिसको आपने सोचा था वही नेता आ गया है। और अब आप देखिए, रोड कैन बी मेड, सड़क बनाई जा सकती है। आप ऐसा मान लीजिएगा कि आपके कोई रिलेटिव ही विधायक, एमएलए या सांसद बन गया है और अब सड़क बनना बिल्कुल पक्का है, उन्होंने आपसे कहा था और आपने बहुत ही पॉसिबिलिटी के साथ कहा सौ की सौ परसेंट सड़क बनाई जा सकती है। रोड कुड बी मेड, आपके कोई रिलेटिव थे और वो क्या है, विधायक थे सपोज कीजिए आप, और उन्होंने क्या है कुछ भी काम नहीं किया, तो आप बोल रहे हो कि रोड कुड बी मेड, सड़क बनाई जा सकती थी, यानी कि किसी और के द्वारा। इन सारों में आपको एक चीज़ का बहुत विशेष ध्यान रखना है, आप सेंस समझने का प्रयास कीजिएगा। इन सारों में ऐसा दर्शाया जा रहा है, आपको सेंस से यही सिर्फ देखना है कि एक्शन डन बाय समवन, कार्य किसी और के द्वारा हो रहा है क्या। अब देखिए, रोड शुड बी मेड, सड़क बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही है और नेताजी आपके बहुत बड़ी-बड़ी बातें कर रहे हैं, आपने उन्हें कहा रोड शुड बी मेड, सड़क बननी चाहिए, रोड शुड बी मेड, सड़क बननी चाहिए। Road use to be made, सड़क बनती थी। अब देखिए, बहुत कम से कम बीस साल पहले अच्छे नेता होते थे, अब भी होते हैं, लेकिन आपकी उधर सपोज कीजिए ऐसे नेता कोई नहीं है और आपने अपने नए वाले नेता से कहा कि सड़क बनती थी, यानी कि कोई और बनाते थे, पहले बनती थी अब नहीं बनती, तो हम यूज टू का प्रयोग करते हैं, जो काम पहले होता था अब नहीं होता।
रोड मस्ट बी मेड, आपके यहाँ की सड़क इतनी ख़राब है, इतनी ज़्यादा ख़राब है कि उस पर आना दूभर हो गया है, कोई उससे आ नहीं सकता, रोड एक्सीडेंट उसकी वजह से बहुत हो रहे हैं। आपने कहा रोड मस्ट बी मेड, सड़क बननी ही चाहिए, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, road must be made to avoid accident, accident से बचने के लिए सड़क बननी ही चाहिए, तो मस्ट बी का हम प्रयोग इसमें किया है। Road ought to be made, सड़क बनाई जानी चाहिए। एक नैतिकता के तौर पे आप कह रहे हो कि भाई सड़क बनाई जानी चाहिए, बहुत सारे व्यक्ति मिलके आप बोल रहे हो कि सारी सड़कें बनाई जानी चाहिए, तो इस प्रकार हम मॉरल्स में पैसिव का यूज़ करते हैं। ये कुछ और एग्जाम्पल है पैसिव के। He was taken to hospital, उसे अस्पताल ले जाया गया। It was sent to Diya, इसे दिया को भेज दिया गया, इसे दिया को भेजा गया। इट इज सैड, आपने ऐसा अक्सर सुना होगा कि ऐसा कहा जाता है, क्या कहा जाता है भाई? It is said that he was criminal, ऐसा कहा जाता है वह अपराधी है, ऐसा कहा जाता है वह अपराधी है। तो इट इज सैड, ऐसा कहा जाता है। अपनी राइटिंग में आप इस सेंटेंस को बहुत ही ज़्यादा यूज़ कीजिए। इट इज सैड, ऐसा कहा जाता है। इट इज हर्ड, ऐसा सुना जाता है। देखिए इट इज हर्ड, ऐसा सुना जाता है, या फिर सुना है, या फिर कहा है। देखिए एक्शन डन बाय समवन, सारे काम किसी और के द्वारा हुए हैं। इट वाज हर्ड, ऐसा सुना गया था, ऐसा सुना गया। इट वाज हर्ड, यह सुना गया। क्या? देखिए अक्सर कोई ऐसी बात है जो आपको किसी ने बताई नहीं, लेकिन आपको वो बात पता चल गई कहीं से, आप बोल रहे हो कि ऐसा सुना गया था, आपको सामने वाले ने नहीं बताई लेकिन आपको पता चल गया, आप बोल रहे हो ऐसा सुना गया था, ऐसा सुना है कि इट हैज़ बीन हर्ड, ऐसा सुना गया है, ऐसा सुना गया था, ऐसा सुना गया है, या ऐसा सुना ऐसा सुन चुका हूँ कि तुम अपराधी हो। इट विल बी सैड, यह कहा जाएगा। इट विल बी सैड, यह कहा जाएगा। यू विल बी पनिश्ड, आपको सजा दी जाएगी। इट कैन बी सैड, यह कहा जा सकता है। इट कैन बी सैड, यह कहा जा सकता है। और देखिए यहाँ तक क्या हुआ, मैंने आपको पैसिव के बारे में बताया, मैंने अपनी तरह से पूरी कोशिश की आपको पैसिव के बारे में एक मोटे मोटे तौर पे बता दूँ कि पैसिव होता क्या है, पैसिव का यूज़ हम क्यों करते हैं। एक मोटे मोटे तौर पे आप इतना ज़्यादा समझ लीजिए, पैसिव का प्रयोग हम जब कार्य किसी और के द्वारा किया जाता है एक तो तब करते हैं, और दूसरा जहाँ पर काम की वैल्यू व्यक्ति से ज़्यादा हो जाती है तो वहाँ भी हम पैसिव का यूज़ करते हैं। मैंने आपको ढेरों एग्जाम्पल के साथ बताया है, और अगर आप इसे पूरी अच्छी तरह से सुनना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, तो आप इस वीडियो को दो तीन बार देख लीजिएगा चाहे, लेकिन आप इस पर मैं चाहता हूँ कि कम से कम, कम से कम आप इससे पचास सेंटेंस बनाएं।
सारे फॉर्मेट मैं आपको दे चुका हूँ, आपको क्या करना है, सिर्फ एक्शन उठाने हैं। जैसे मैंने मैच और रोड का उठाया, इसी तरह से आप अलग-अलग उदाहरण उठा सकते हैं और इन पैसिव की आप प्रैक्टिस कीजिए। देखिए सबसे बड़ी मैं आपसे एक चीज़ बता दूं, आप अपने साथ-साथ मेरी भी, आप अपने साथ-साथ मेरा भी अपमान करोगे अगर आप इसकी प्रैक्टिस नहीं करते। क्यों आप अपमान करोगे? क्योंकि देखिए जितने रिजल्ट मैं आपको देना चाहता हूँ उतने रिजल्ट आपको नहीं मिलेंगे अगर आप प्रैक्टिस नहीं करोगे। क्योंकि कहा जाता है, it is said practice makes a man perfect. ऐसा कहा जाता है कि अभ्यास जी व्यक्ति को पूर्ण संपूर्ण बना देता है। और मेरा पूरा विश्वास है कि आपका अभ्यास आपको भी अंग्रेजी में एक महारत हासिल कराएगा और आपको बहुत अच्छा वक्ता बनाएगा। और आपके शब्दों से, आपके विचारों से, आपके व्यवहार से, आपके संस्कारों से मैं और हमारा देश दोनों ही लाभान्वित होंगे। तो आप अपने आप को एक अच्छा वक्ता बनाइए, एक अच्छा लेखक बनाइए, एक अच्छा राइटर बनाइए, एक अच्छा रीडर बनाइए, सब कुछ आप अपने आप को बनाइए। अपना पूरा समय अपनी अच्छाइयों को भरने में लगा दीजिए। और जाते जाते एक एक्स्ट्रा नॉलेज मैं आपको बताना चाहता हूँ। देखिए, क्योंकि एक किसी भी एजुकेशन संस्था, एक किसी भी शिक्षा देने वाली संस्था, इंस्टीट्यूट, स्कूल, कॉलेजेस या फिर यूनिवर्सिटी का सच्चा काम होता है कि वो अपने बच्चों को, अपने विद्यार्थियों को हर चीज़ से परिचित कराए। वो उन्हें पूरा जीवन का बताए कि जीवन क्या है। और सच्ची शिक्षा वही है जो आप शिक्षा को समझ सको। खाली पढ़ना शिक्षा नहीं है। बहुत सी शिक्षा तो ऐसी है जो कभी पढ़ाई नहीं जाती, लेकिन वो सत्य शिक्षा है। उसी के जरिए आप जीवन में अपना व्यक्तित्व बनाते हो, अपना चरित्र बनाते हो। तो इसीलिए लेकिन Ejoty Education आपको हर उस तरह की शिक्षा प्रोवाइड करेगा जिस भी तरह की शिक्षा एक विद्यार्थी को होना चाहिए। आपने Ejoty Education का अगर अबाउट पढ़ा हो तो उसमें आपने अक्सर पढ़ा होगा कि we want to make creative students. हम विद्यार्थियों को रचनात्मक बनाना चाहते हैं, हम उसे रट्टू तोता नहीं बनाना चाहते, हम उन्हें क्रिएटिव रचनात्मक बनाना चाहते हैं। और इसीलिए मैं आपको आज पैसिव अर्निंग के बारे में बताना जा रहा हूँ। हालांकि इस तरह के सेशन में बहुत सारे लेने वाला हूँ, लेकिन अभी देखिए धीरे धीरे हम क्या है, काफ़ी कुछ दिक्कतें अभी आ रही हैं, शुरुआत की बात है, लेकिन हम आपको पूरी तरह से हर तरह की शिक्षा देने का प्रयास करेंगे, अपना संपूर्ण प्रयास करेंगे। अब आप बहुत ही ध्यान से सुनिएगा मुझे दो मिनट, आपको एक बहुत अच्छी चीज़ पता चलने वाली है और आपके बहुत ज़्यादा काम की ये होगी। हो सकता है आप इसे जानते हो, हो सकता है आप इसे नहीं जानते हो। बच्चों, पैसिव अर्निंग आज जीवन में लॉकडाउन के समय में इससे ज़्यादा इससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट शब्द, वाक्य, पंक्ति किसी के लिए नहीं हो सकती। आप तो शायद स्टूडेंट हैं, आप कि आपके कंधों पर अभी जिम्मेदारियां नहीं हैं, आपके सिर पर अभी जिम्मेदारियां नहीं हैं, लेकिन जिनके ऊपर जिम्मेदारियां हैं तो उनको ये ज़रूर समझ लेनी चाहिए कि पैसिव अर्निंग क्या होती है। मैं आपको समझा रहा हूँ और आप किन्हीं उन व्यक्तियों को इसके बारे में बता ज़रूर देना कि पैसिव अर्निंग क्या होती है, जो आज बहुत ज़्यादा परेशान हैं और अपने बिजनेस में लॉस उठा के बैठे हैं। देखिए पैसिव अर्निंग क्या होती है। सबसे पहले क्वेश्चन है मेरा आपसे, do you know about passive earning? Do you know about passive earning? क्या आप पैसिव अर्निंग के बारे में जानते हो? आपका आंसर आ सकता है yes I know, I don't know, मैं जानता हूँ या मैं नहीं जानती हूँ या मैं नहीं जानता हूँ, व्हाटएवर, आपको कुछ भी रिप्लाई आ सकता है। देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, passive earning is a modern source of income. Passive earning जो है सबसे नया तरीका है इनकम का। You don't work regular basis in passive earning. Passive earning में आपको काम बार बार नहीं करना होता। You are to work one time and your earning will come always for a long time. आपको सिर्फ एक बार काम करना होता है और आपकी अर्निंग बहुत लंबे समय तक आती है या फिर सदैव आती रहती है। अब आप बहुत ही सरल शब्दों में मुझसे समझिएगा पैसिव अर्निंग क्या होती है। एक ऐसी कमाई जिसके लिए आपको बार-बार काम ना करना पड़े। आप एक बार काम कर दो और उसके बाद आपको जो है पैसा आता रहे। आपने ऐसा अक्सर सुना होगा कि मैं सोता रहूं और मेरा पैसा आता रहे। और बहुत सारे बड़े बिजनेसमैन भी बोलते हैं कि काम हमें ऐसा करना चाहिए कि जब हम काम नहीं भी कर रहे हों तो भी हमारे लिए ढेरों काम हो रहा हो। ये सब पैसिव अर्निंग के फॉर्मेट पे ही भी बोल रहे हैं। और आज जागरूकता बहुत ज़्यादा है। भारत के विद्यार्थी, स्टूडेंट और बिजनेसमैन हर कोई पैसिव अर्निंग का बहुत ज़्यादा लाभ ले रहा है। और मैं चाहता हूँ कि आप भी आने वाले समय में अगर आप थोड़ा बहुत कमाना चाहते हैं, कहने का मतलब है स्टूडेंट लाइफ के साथ साथ, तो आप पैसिव अर्निंग के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानिए। और आपको अगर इस पर एक पूरी वीडियो चाहिए तो मैं अलग से बना दूंगा। अब देखिए सबसे पहले मैं आपको, आपको समझ तो आ गया, जिसमें बार बार काम ना करना पड़े वो पैसिव अर्निंग होती है। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा यूट्यूब के बारे में। यूट्यूब जो है एक पैसिव अर्निंग का सोर्स है बहुत ज़्यादा। देखिए किस तरह से, अब देखिए यूट्यूब पे जो है जैसे कि Ejoty Education है, हम ऑफलाइन क्लासेस में क्या होता था, हम बच्चों को क्लास पढ़ाते थे, फिर कोई नए बच्चे आते थे, फिर हम उसे वही क्लास पढ़ाते थे। हर तीन महीने बाद हमें अपना नया कोर्स, हमें बिल्कुल नए बच्चों को नई तरह से पढ़ाना होता था। और क्या होती है, हमें भी असुविधा होती थी और हमारा भी बहुत ज़्यादा पैसे हर चीज़ में लगते थे और बच्चों से भी उसी वजह से बहुत ज़्यादा कॉस्टली बच्चों के लिए भी हो रहा था, क्योंकि हमें बहुत सारी हर तरह के पैसे हमें देने पड़ते थे। रेंटल इनकम भी होता है, टैक्स भी होता है, प्लस व्हीकल का भी होता है और रहने का भी होता है। हर तरह के बहुत सारे, जब हम एक ऑफलाइन कोचिंग में थे, मैं पढ़ाता था तो बहुत सारी जगह मुझे पैसा देना पड़ता था, तो उसी वजह से मुझे बच्चों से भी ज़्यादा चार्ज करना पड़ता था। लेकिन यूट्यूब एक ऐसा माध्यम है, मैं अपना बैच पढ़ा रहा हूँ। आज के बाद मुझे बड़ी खुशी है कि मुझे ये क्लासेस कभी दोबारा नहीं पढ़ानी पड़ेंगी। जो भी बच्चा आएगा मैं उससे बोल दूंगा कि आप यहाँ से क्लासेस ले सकते हो। देखिए, मैंने एक बार पढ़ाया और पैसा इसका मुझे अब आजीवन आता रहेगा, जब तक मेरी वीडियो यूट्यूब पर है जब तक मुझे पैसा आता रहेगा। यानी कि अब देखिए, मैं आपसे बात कर रहा हूँ, हो सकता है हमारी क्लास एक दस बच्चे देख रहे हों तो वो हमारे लिए काम हो रहा है। इस तरह से यूट्यूब से अर्निंग, यूट्यूब एक पैसिव अर्निंग का बहुत अच्छा सोर्स है। और अगर आपके अंदर भी कोई ऐसी स्किल है, आपके अंदर हंड्रेड परसेंट ऐसी स्किल है कि आप एक अपनी अलग विशेष पहचान बना सकते हो, क्योंकि प्रकृति ने हर किसी को एक विशेषता के साथ पृथ्वी पे भेजा है और आपके अंदर भी वो विशेषता ज़रूर है। तो आप अपनी क्रिएटिविटी को यूट्यूब पे निकालिए, कोई दिक्कत आती है तो हमसे शेयर कीजिए, जितनी मदद हमसे हो सकेगी हम आपके लिए करेंगे। दूसरा बहुत अच्छा सोर्स है ई बुक का। देखिए, आपको पता होगा कि लेखक किस तरह से कमाते हैं। जो एक लेखक होते हैं ना, आ, वे किस तरह से कमाते हैं, वो एक बुक लिखते हैं, वो एक बार लिखते हैं और उसकी अगर वो बुक बिकती रहती है, उसके बाद बिकती रहती है, क्योंकि देखिए बुक पढ़ना कभी जीवन में बंद नहीं हो सकता। पृथ्वी ही खत्म हो गई तो बुक पढ़ना कोई छोड़ सकते हैं, क्योंकि पाँच परसेंट जो राज करते हैं ना पृथ्वी पे, उनकी हैबिट में बुक पढ़ना है, तो बुक तो हमेशा पढ़ते ही रहेंगे वो लोग। ई बुक, इंटरनेट बुक आ गया है अब, देखिए किंडल है और क्या है प्ले बुक्स हैं, तो उन पे क्या होता है, आप अपनी एक बुक लिख के पब्लिश कीजिएगा और उसे वहाँ पे अपलोड कर दीजिएगा और आपकी बुक जो भी वहाँ से ख़रीदेगा आपको पैसा आता रहेगा। यानी कि आपने एक बार बुक लिखी और उसके बाद आपको आजीवन पैसा आता रहेगा। रेंटल इनकम, आपकी कोई बिल्डिंग है, आपने उसे रेंट पे दे दिया, आपने उसे एक बार रेंट पे दिया और उसका पैसा रेंट आता रहेगा, ये भी क्या है, एक पैसिव अर्निंग है। ब्लॉगिंग, ब्लॉगिंग एक बहुत अच्छा साधन है और जितने बच्चे आप इस इंग्लिश स्पीकिंग कर रहे हो, आने वाले समय में आप ब्लॉगिंग ज़रूर करना। क्या होता है ब्लॉगिंग? ब्लॉगिंग में हम जो है अपने, जैसे हम किताब लिखते हैं ऐसे ही ब्लॉगिंग में हम छोटे-छोटे वाक्य, छोटे-छोटे पैराग्राफ, छोटी-छोटी जानकारियाँ या पूरी जानकारियाँ हम ब्लॉगिंग के माध्यम से देते हैं। आप अपना एक ब्लॉग बना सकते हैं और जो भी आपके विचार हैं आप उस पर साझा कर सकते हैं और बांट सकते हैं और दूसरे उसे पसंद करेंगे तो आपको पैसा आता रहेगा। नेटवर्क मार्केटिंग, ये दुनिया में बवाल मचा रखा है नेटवर्क मार्केटिंग में। अगर आप नेटवर्क मार्केटिंग से परिचित हो तो आपको ज़रूर पता होगा, लेकिन अगर आप स्टूडेंट हो तो शायद हो सकता है आपको नेटवर्क मार्केटिंग के बारे में ना पता हो। देखिए, इसके बारे में मैं एक विशेष टॉपिक ज़रूर कवर करूँगा, क्योंकि नेटवर्क मार्केटिंग बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है, लेकिन भारत के युवाओं का इससे करियर बिल्कुल ख़राब किया जा रहा है। वो किस कारण से मैं आपको कभी और बताऊंगा, लेकिन फ़िलहाल आप ये समझ लीजिए नेटवर्क मार्केटिंग में क्या होता है। एक व्यक्ति होता है, उसे अपने नीचे दो जोड़ने या फिर छः जोड़ने या फिर चार जोड़ने होते हैं, फिर उनके नीचे दो दो, फिर उनके नीचे दो दो, इस तरह से एक बहुत बड़ा एम्पायर, एक बहुत बड़ी कम्युनिटी बिल्ड हो जाती है, एक बहुत बड़ा पीपल बेस हो जाता है। तो उससे क्या होता है, एक आद, आप एक हो, आपके नीचे एक लाख बंदे काम कर रहे हैं, उन एक लाख में से सौ भी अगर काम कर रहे हैं तो आपके लिए सौ आदमी काम कर रहे हैं। तो इस तरह से नेटवर्क मार्केटिंग भी एक पैसिव अर्निंग का सोर्स है। कोर्स, आप टीचर हो या फिर कोई भी आप स्किलफुल पर्सन हो तो आप अपनी स्किल का कोर्स बना सकते हैं ताकि वे स्किल दूसरों के लिए भी लाभदायक हो और आप उस कोर्स को सेल कर सकते हो। आप कोर्स को एक बार बनाओगे लेकिन सेल वो बार बार होता रहेगा और आपको पैसा मिलता रहेगा। तो इस तरह से ये पैसिव अर्निंग के सोर्स वो हैं जिन्हें शायद आप जानते होंगे। वैसे तो बहुत सारे सोर्स हैं, अगर आप इसके विषय में और कुछ जानना चाहते हैं तो मैं इसके आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, मैं इसके बारे में एक अलग सी वीडियो पूरी बना दूंगा। सो प्लीज़ वीडियोस को बनाने में बहुत मेहनत लगती है और अगर आपको ये अच्छी लगती हैं तो आप हैं आप अपना एक्सपीरियंस शेयर कीजिए, और अगर आपको बुरी लगती है तो भी आप अपना एक्सपीरियंस शेयर कीजिए ताकि हमें पता चल सके कि हम अपने आप में सुधार कहाँ और कैसे कर सकते हैं। तो आपकी कमेंट हमें बहुत ज़्यादा प्रोत्साहित करते हैं और आप वीडियोस को शेयर कीजिएगा, क्योंकि क्या है ना, ये शेयरिंग के बिना जितने बच्चों को इनका लाभ मिलना चाहिए अभी नहीं मिल रहा है। देखिए, मैं चाहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करो, अगर आपको अच्छी लगती हैं तो आप इन्हें शेयर करिएगा। अच्छी चीज़ें अगर आप शेयर करोगे तो आपकी रिस्पेक्ट वहाँ भी बनेगी, ऐसा नहीं कि आपको बुरी चीज़ शेयर कर रहे हो। तो आप इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को, और आप इस पर कमेंट कीजिएगा। और आज के लिए सिर्फ इतना ही। Thanks for listening to me, have a good day, bye bye.